छटपूजा का व्रत बहुती पवित और कठिन होता है। इस व्रत का पालन करने वाली महलाओं पर सुर देव की और छटी मैया की असीं क्रपा होती है। छट पूजा ब्रत बिना कथा के संपूर नहीं माना जाता है इसलिए छट पूजा करने वाली महलां को कथा जरूर सुननी चाहिए कथा सुनने से पहले कमेंट में छटी मयागा जैकारा जरूर लगाएं महार लोक पर हुआने जाने वाली छट पूजा इस साथ पांच नवंबर दिन मंगलवार से शुरू हो रही है 22 का समापन आठ नवंबर दिन सुक्रवार हो होगा चार दिन तक चनने वाली छट पूजा के दोरान सुर्देब और छटी मैया की पूजा का विधाल है जहां एक ओर छट पूजा के दोरान महलाएं संतान की उन्नती के लिए ब्रत रखती है तो वहीं दूसरी ओर छट पूजा के ब्रत कथा सुनना भी लाइक दायक होता है ऐसे में छट मैया की पूजा जरूर सुननी चाहिए जिससे संतान सुकी प्राक्ति होती है तो चलीए कथा सुरू करते हैं राजा प्रियवंद नामक एक राजा हुआ करते थे जिनकी कोई संतान नहीं थी तव महारिशी कष्यव ने प्रप्त्र प्राप्ति के लिए राजा के यहां यग का आयोजन किया महारिशी ने यक्याहुती के लिए बनाई गई खीर को प्रियवंद की पत्नी मालनी को हने के लिए कहा खीर के प्रसाद से राजा और रानी को पुत्र तो हुआ किन्तु वो म्रत था प्रियवंद पुत्र को लेकर समसान गई और पुत्र वियोग में प्यार तागनी लगी उसी समय भगवान की मानस पुत्री देव सेना प्रकट हुई उन्होंने राजा से कहा सच्टी की मूल प्रवती के छते अंस से उत्वन होने के कारण मैं सच्टी कहलाती हूँ माता ने राजा को अपने पुजन का आदेश दिया और दूसरों को भी यह पुजन करने के लिए प्रेरित करने को कहा राजा ने पुत्र इच्छा से देवी सच्टी का ब्रत किया और उन्हें सीग्री ही पुत्र अतन की प्राक्ती हुई जिस दिन राजा ने ये ब्रत किया था उस दिन कार्ट एक सुकन सच्टी ती थी तब इसे छटी मैया के पुजे जाने की परंप्रा आरम हो गई थी हुआ हुआ हुं